क्या दोस्तों आप सब जानते हैं पानी और शहद कभी भी ख़राब नहीं होता है, पर फिर भी पानी की बोतल पे और शहद खरीदते समय शहद पे expiry date लिखी होती है, इसका क्या कारण होता है? इसको जानने के लिए वीडियो के साथ बने रहिए। दोस्तों हमारे मन में ये सवाल ज़रूर उठता है कि आखिरकार पानी और शहद ख़राब ना होने पर भी जब हम उसके ऊपर ख़रीदते हैं तो वो जिस भी चीज़ में पैक होता है उसके ऊपर expiry date लिखी होती है। तो बेसिकली दोस्तों जो expiry date लिखी होती है वो पानी की नहीं होती है, शहद की नहीं होती है। वो जो expiry date लिखी होती है वो होती है पैकिंग की, अर्थात जब आप जिस बोतल में पानी खरीदते हैं उस बोतल की expiry date लिखी होती है, पानी की नहीं होती है। अब उस बोतल में ऐसा क्या होता है जिसके कारण उसकी expiry date लिखी होती है? जब भी सूर्य की गर्मी के कारण क्या होता है, वो निश्चित समय के पश्चात बोतल में से यानी प्लास्टिक में से केमिकल रिलीज़ होता है, जिसके कारण से आपका जो पानी है वो ख़राब हो जाता है। और साधारण सा दोस्तों यही नियम है जिसके कारण expiry date के बाद में हमें उस पानी को नहीं खरीदना चाहिए, उस शहद को नहीं खरीदना चाहिए। और बेसिकली सेकंड नंबर दोस्तों रीज़न ये रहता है कि पानी और शहद ख़राब ना होने के कारण भी जब भी कंपनी एक्ट का एक रूल है जिसके कारण से हर एक कंपनी को किसी भी प्रोडक्ट, खाने की प्रोडक्ट को बेचते समय उसके ऊपर expiry date लिखना compulsory होता है। उसी रूल को फॉलो करते हुए कंपनी है उसके ऊपर expiry date लिखती है। आशा करता हूँ आज जो आप सवाल सोच रहे होंगे उसका जवाब आपको मिल गया होगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।